आज हम बनाना सीखेंगे crochet pattern. देखिए बहुत ही प्यारा पैटर्न है, जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आप इस पैटर्न की मदद से स्वेटर बना सकते हैं, शॉल बना सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। वाइट कलर की ऊन ली है मैंने, तीन प्लाई की ऊन है। ये three point five M M का मैंने क्रोशिया लिया। शुरू में चेन बनाकर तैयार कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। टोटल हमें थर्टी नाइन चेन बनाकर तैयार करनी है, पूरी करके दिखाते हैं। देखिए उनतालीस चेन बनाकर तैयार कर लिया मैंने। अब हम यहाँ से तीन चेन छोड़ देंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फोर्थ में निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पे तीन चेन का हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया, दो बार बना लिया। तीन, चार, पाँच, पाँच बार बनाएंगे शुरू में डबल क्रोशिया। इसके बाद एक चेन बनेगी। यहाँ से हम एक चेन छोड़ देंगे, आगे वाली चेन में निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से नेक्स्ट में निकालेंगे, तीन, चार, चार बार बनाएंगे डबल क्रोशिया। इसके बाद एक चेन बनेगी। अब हम यहाँ से एक चेन छोड़ेंगे, आगे वाली चेन में निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो, तीन, चार, चार डबल क्रोशिया के बाद हमारी चेन बनेगी। और लास्ट में हमें यहाँ पे पांच बार बनाना है डबल क्रोशिया। यहाँ पे हमने शुरू में पांच बार बनाया तो हम लास्ट में भी पांच बार बनाएंगे। यहाँ पे पूरा करके दिखाते हैं। देखिए फर्स्ट रो मैंने बनाते हुए पूरा कर लिया। अब हम इसको टर्न करेंगे, सेकंड रो शुरू करेंगे। शुरू में तीन चेन, एक, दो, तीन, तीन चेन का यहाँ पे हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया। अब हम धागे को दो बार लेंगे क्रोशिया में। यहाँ से हम तीन स्टिच स्किप कर देंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फोर्थ में निकालेंगे क्रोशिया को, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से लेंगे हम दो बार धागे को क्रोशिया में। अब हमें बैक लूप में से निकालना है क्रोशिया को, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से निकालेंगे क्रोशिया को बैक लूप में से। बैक लूप में से हमारी तीन स्टिच बनेगी ट्रिपल क्रोशिया की। देखिए, इसके बाद एक चेन बनेगी। अब हम यहाँ से तीन स्टिच स्किप कर देंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में निकालेंगे क्रोशिया को, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम पीछे से लेंगे क्रोशिया को, देखिए बैक लूप में से निकालेंगे, ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। एक स्टिच बना लिया, दो स्टिच और बनाएंगे। इसके बाद एक चेन बनेगी। फिर से लेंगे हम धागे को दो बार, यहाँ से हम तीन स्टिच स्किप कर देंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में से निकालेंगे क्रोशिया को, फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया। अब हम बैक लूप में से निकालेंगे क्रोशिया को, ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। एक स्टिच बना लिए, दो, तीन, इसके बाद एक चेन बनेगी। देखिए ऐसे बनाते हुए जाएंगे सेकंड रो, ऐसे बनाते हुए पूरा कर लेंगे, पूरा करके दिखाते। देखिए सेकंड रो बनाते हुए लास्ट में आ गए हैं। यहाँ लास्ट में हमारी एक स्टिच बनेगी डबल क्रोशिया की। अब हम इसको टर्न करेंगे, थर्ड रो शुरू करेंगे। शुरू में तीन चेन, एक दो तीन, क्रोशिया को हम आगे वाली स्टिच में निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ शुरू में हमारी पांच स्टिच बनेगी डबल क्रोशिया की। इसके बाद एक चेन बनेगी। अब हम आगे वाले स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। बीच में हमारी चार चार स्टिच बनेगी डबल क्रोशिया की। ऐसे ही बनाते हुए पूरा कर लेंगे तीसरा रो।
देखिए ऐसे बनाते हुए चले जाएंगे। देखिए थर्ड रो मैंने बनाते हुए पूरा कर लिया है। यहाँ पे शुरू में हमारी पांच स्टिच बनी है डबल क्रोशिया की, बीच में चार चार स्टिच बनी है, यहाँ लास्ट में भी पांच स्टिच बनी है। अब हम इसको टर्न करेंगे, फोर्थ रो शुरू करेंगे। शुरू में चेन एक दो तीन, धागे को दो बार लेंगे क्रोशिया में। यहाँ से हम तीन स्टिच स्किप कर देंगे, क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, फ्रंट पोस्ट ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद हम बैक लूप में से निकालेंगे क्रोशिया को, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। पीछे से हमारी तीन स्टिच निकलेगी ट्रिपल क्रोशिया की। इसके बाद एक चेन, फिर से बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया। देखिए ऐसे ही बनाते हुए चले जाएंगे फोर्थ रो। आगे सेम यही पैटर्न रिपीट होता जाएगा, पूरा करके दिखाते। देखिए crochet pattern मैंने बनाते हुए पूरा कर लिया है। Thank you दोस्तों वीडियो को पूरी देखने के लिए। अब मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।